omshanti मीठे बाबा, प्यारे बाबा, मेरे बाबा, गुड मॉर्निंग। कैसे हो बाबा? अच्छे हो बाबा? मैं भी अच्छा हूँ, शुक्रिया बाबा। मैं अच्छा हूँ बाबा, अच्छा हूँ। और अच्छा बनाने के लिए आज आपने मुझे और अच्छी अच्छी युक्तियाँ बताई। आ जाओ बाबा, थोड़ी देर बातें करते हैं। shiv baba ब्रह्मा बाबा की भ्रुकुटी में बैठकर इस साकार वतन में आ गए। बैठो बाबा, संदली पर बैठो। आपका बहुत बहुत स्वागत है बाप दादा। बाबा मुझे दृष्टि दे रहे हैं और वरदानों से भरपूर कर रहे हैं। बाबा ने अपना वरदानी हाथ मेरे मस्तक पर रखा और मेरे मस्तक पर एक तिलक लगाया, स्मृति का तिलक, और मुझे वरदान दिया, बच्चे स्मृति स्वरूप भव। सदा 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 स्मृति स्वरूप भव। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। बाबा की आंखों से पवित्रता की किरणें मुझ पर लगातार बरस रही हैं और मैं आत्मा संपूर्ण पवित्र होती जा रही हूँ। मीठे बाबा, आज आपने बच्चों को बोला और मुझ आत्मा को बोला कि बच्चे, तुम्हारी बुद्धि में ना सारा दिन सर्विस के ख्यालात चलने चाहिए और तुम्हें सबका कल्याण करना है, क्योंकि तुम हो अंधों की लाठी। बाबा ने तो हमें काम दे दिया, अब मैं इस काम को कितना कर रही हूं आत्मा, कि मैं सारा दिन बुद्धि में बाबा को रखकर जो बाबा की श्रीमत है और जो बाबा के नियम है और जो बाबा ने हमें आकर ब्रह्मा तन में जो ज्ञान दिया और उसके हमें फ़ायदे बताए, तो क्या वो मैं फ़ायदे ले रही हूँ और दूसरों को भी बाबा के कहे अनुसार वो फ़ायदे दे रही हूँ। करण करावनहार बाबा है। देखो बाबा भी कितना निरंकारी है कि बाबा कहता है बच्चे सर्विस करो, करते बाबा हैं, बस नाम बच्चों का कर देते हैं। तो मैं आत्मा सारा दिन ये ख्यालात करती हूँ कि जो भी सामने आत्मा आए उसे मैं बाबा का परिचय दे दूं।
देने वाला बाबा, इंस्ट्रूमेंट मैं, क्योंकि मुझे सबका कल्याण करना है। बस अपने आप को चेंज करना। तो आज एक दीदी बता रहे थे कि 3 दिन काम करो, ये सब के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना, सबका कल्याण हो, हर आत्मा का, प्रकृति का, पशु पक्षी जीव जंतु। 3 दिन बस यही सोचो, सबका कल्याण हो, सबका भला हो, सबका कल्याण हो, सबका भला हो। उस 3 दिन के बाद अपने अवस्था देखना, क्योंकि जब हम सबका कल्याण करेंगे ना, तो मेरा कल्याण तो अपने आप हो ही जाएगा। जो मैं दूंगा मुझे उसके बदले वही मिलेगा। और अंधों की लाठी मतलब क्या? जो बाबा के ज्ञान से परिचित नहीं है उनको बाबा का ज्ञान देना है कि भगवान कौन है, आप कौन हो, आत्मा का परिचय, परमात्मा का परिचय, सृष्टि का परिचय, सुदर्शन चक्र का परिचय, सब देना है। बाबा कहता है ना, 3-4 चित्र मुख्य मुख्य रखने चाहिए अपने पास और समझाना चाहिए उनमें। तो ये 3-4 बातों पे अच्छी तरह समझा दें और फिर जो आत्मा स्कूल की होंगी तो वो आगे अपने आप समझने के लिए आएंगी। तो मैं आत्मा सबका कल्याण करने वाली हूँ, अंधों की लाठी हूँ, तो मुझे अपने आप को चेक करना है। जी बाबा, जो भी आत्मा मिलेगी उसको बाबा का परिचय ज़रूर देंगे आपके थ्रू। और बाबा आपने आज कहा कि ऊंच पद पाने का मुख्य जो धारणा है ना, कौन सी है? अब ऊंच पद पाना है तो धारणाएं तो बाबा की सारी हैं, अब सारी फॉलो करनी पड़ेंगी, बाबा की पूरी श्रीमत पर चलना पड़ेगा। अब एक सब्जेक्ट में तो पास नहीं होना, चारों सब्जेक्टों में पास होना है। तो बाबा आज आपने कहा अगर ऊंच पद पाना है ना, तो सबसे पहला काम क्या करना है? अपनी कर्म इंद्रियों को कंट्रोल में करना है। अब मैं आत्मा चेक करूं कि मेरी सारी कर्म इंद्रियां मेरे कंट्रोल में हैं, मैं बाबा की पूरी श्रीमत पर चलती हूं, मेरा खान पान लालच तो नहीं है, कोई हबच तो नहीं है ना। बाबा कहता है ना, हबच नहीं है, लालच तो नहीं है, किसी चीज़ में भी, खाने में, पीने में, पैसा कमाने में, किसी चीज़ में भी, या मेरे को इस चीज़ से सुख हो रहा है उसके अंदर मेरा ज़्यादा कर्म इंद्रियां जा रही हैं, ऐसा कोई कर्म नहीं करना।
और चलन भी बहुत ठीक होनी चाहिए, रॉयल। एक एक कर्म इंद्री की बाबा कहते हैं ना, दरबार लगाओ। ब्रह्मा बाबा रोज रात को अपनी कर्म इंद्रियों की दरबार लगाते थे। हे आंखें, आज तूने कुछ गलत तो नहीं देखा, देखा तो फिर उसकी सजा क्या है। हे कान, तूने क्या गलत सुने, सुने है तो तेरी सजा क्या है। हे मुख, तूने कुछ गलत तो नहीं बोला, अगर बोला तो उसकी सजा क्या है। ऐसे ही हाथों द्वारा कोई ऐसा काम तो नहीं हुआ, पैरों से भी कोई ऐसा काम तो नहीं हुआ, मन बुद्धि कर्म मनसा वाचा कर्मणा में से भी कोई ऐसा काम तो नहीं है, सूक्ष्म कर्म इंद्रियां। तो मुझे ऊंच पद पाना तो हर कर्म इंद्री पर मुझे पूरा पूरा कंट्रोल करना, जीत पानी है। और जीत कब पहनूंगा? जब मैं सारा दिन बाबा की याद में रहूंगा। जब मैं बाबा की याद में रहूंगा, बाबा की श्रीमत पर चलूंगा, तो मेरी कोई भी कर्म इंद्रिय धोखा नहीं देंगी। तो आज बाबा ने, क्योंकि स्लोगन में भी क्या कहा बाबा ने, आज यही चीज़ तो बोली स्लोगन में कि अपना टीचर स्वयं का टीचर स्वयं बनना है, तो कमजोरियां समाप्त हो जाएंगी। सेल्फ चेकिंग, मैं अपनी कितनी चेकिंग कर रही हूँ, तो आज मैं सारा दिन अपनी खुद की चेकिंग करूंगी, स्वयं का टीचर स्वयं बनूंगी, जो मेरे अंदर कमियां उसको दूर करूंगी। तो नोट करूंगी, पहले नोट करना है और फिर उसके ऊपर कार्य करना है। फिर बाबा आज आपने गीत चलाया, नैनहीन को राह दिखाओ प्रभु, पग पग ठोकर खाऊं। अब नैनहीन किस चीज से? आंखें तो खुली हैं, दिख भी रही हैं, लेकिन जो बुद्धि के द्वार बंद हो गए ना, जो अच्छी चीज कैच नहीं कर रहे, तो उस बुद्धि रूपी नैन को खोलने के लिए कह रहे हैं। आज बाबा फिर आपने कहा प्रदर्शनी में भी ना समझाते हो तो ऐसे ऐसे गीत चलाओ। एक तो ये वाला गीत कि नैनहीन को राह दिखाओ, एक दूसरा एक गीत बाबा आज आपने मुरली में बीच में बोला कि पाप की दुनिया से कहीं ले चल दूर, तो पाप की दुनिया से कैसे दूर जाएंगे? अब बाबा तो लेने आया है अपने साथ पाप की दुनिया से छुड़वाने, तो मैं आत्मा उस पर अपना कितना कार्य कर रही हूँ कि मैं इस पाप की दुनिया को छोड़ रही हूँ, जीते जी मरना है, तो मैं आत्मा जीते जी इस पाप की दुनिया से अलग हूँ। मनसा वाचा कर्मना, बुद्धि मेरी कहीं यहीं तो नहीं लटकी हुई अभी, तो मेरी बुद्धि कहाँ लटकी रहे, मैं कहाँ लटका रहा हूँ, मेरी फांसी एक बाबा की याद में। तो मैं आत्मा कितना अपने आप को बाबा की याद में रखता हूँ सारा दिन, बस यही चेकिंग करनी है।
Check and change, check and change, check करते जाएंगे तो बदलते जाएंगे। अगर कोई व्यर्थ चल रहा तो फौरन ब्रेक और चेंज कर दो। जब ये आदत पड़ जाएगी तो फिर हमें व्यर्थ आना ही बंद हो जाएगा, फिर हम ऊंच पद धारण कर लेंगे। क्योंकि यहाँ हमें खुद हर आत्मा को अपना पता है कि मैं आज अगर अभी शरीर छोड़ूं तो मेरा पद क्या होगा। तो मैं आत्मा अभी शरीर छोड़ूं तो क्या मैं एडवांस पार्टी में जाऊंगी, सीधा सूक्ष्म वतन में रहूंगी, या मुझे फिर गर्भ धारण करना पड़ेगा? हर आत्मा को अपना अपना पता। तो मैं आत्मा अपने आप से पूछूं कि मैं अभी शरीर छोड़ूं तो कहाँ जाऊंगी। तो अभी मेरे में अगर कोई कमियां हैं तो मैं उसको जल्दी से जल्दी पूरा कर लूं, दूर कर दूं कमियों को। अब भटकना नहीं है। बहुत भक्ति कर ली, बहुत तीर्थ कर लिए, अब बाबा ने जो हमें बताया बस उस श्रीमत पर चलकर अपने आप को लायक बनाना है, खुद को भी लायक बनाना है और दूसरों को भी बाबा का परिचय देना है। बस सारा दिन आज यही कार्य करना है, क्योंकि बाबा आपने कहा कि आप ही पूज्य और आप ही पुजारी, तो मुझे अब पुजारी से फिर से पूज्य बनना है, तो उसके लिए मुझे कार्य करना है अभी से, क्योंकि मैं पूज्य लायक बनूं तो उसके लिए मुझे अभी जो बाबा की श्रीमत है उस पर चलना है। सारा दिन बाबा की याद में रह के अमृत वेले से लेकर रात तक पूरी पूरी श्रीमत पर चलना है, क्योंकि बाबा आप तो बच्चों को लायक बनाने आए हो, अब आप तो मुझे लायक बना रहे हो, और लायक बनने का भी आपने बड़ा सिंपल कह दिया, बस करना क्या, जितना बाबा को याद करेंगे ना उतना अपना भी कल्याण करेंगे। अब मुझे खुद को देखना कि मैं अपना कल्याण करने के लिए कितना शौक रखता हूं। अब बाबा ने तो समझा दिया कि बच्चे तेरा कल्याण होगा कब, तो जितना बाबा की याद में रहेगा। और मेरे को कितना शौक है कि मैं अपना कल्याण कर रहा हूं। अगर मुझे शौक है मैंने अपना कल्याण करना है तो मैं कोई श्रीमत से हटके कोई कार्य ही नहीं करूंगा। मेरी धारणाएं पक्की होंगी, योग अच्छा होगा। बाबा ने कहा जैसे आर्टिस्ट है ना, उनको ख्याल रहता है कि ऐसे ऐसे चित्र बनाए जिससे मनुष्य अच्छी रीति समझ जाए। बाबा ने कहा समझेंगे हम बेहद के बाप की सर्विस करते हैं, तो मैं आत्मा बाबा के साथ रहकर कितनी बेहद के बाप की सर्विस कर रहा हूं। आज तो बाबा ने बार बार सर्विस के लिए बोला है। बाबा आज आपने एक बहुत अंडरलाइन करने वाली जो बात बोली, मौत तो अचानक आना है, सच्ची बात है, मौत का पता नहीं, सोचते हैं ये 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 और पता चलता तीन दिन में तो चौथा हो गया उसका।
तो ऐसे ही बाबा ने कहा अगर मौत अचानक आना तो उससे पहले अगर मैं जुत्ती को याद करूंगा ना, जुत्ती इन द सेंस पुराने शरीरों में फंसा हुआ हूं, तो मुझे फिर जुत्ती में ही आना पड़ेगा। मतलब फिर से वही गर्भ में जाके गंद खाने में फिर से वही जन्म लेना पड़ेगा छी छी दुनिया में। तो जुत्ती को याद नहीं करना, ना तो अपनी जुत्ती को याद करना, ना दूसरे के शरीर को याद करना। बाबा ने जुत्ती बोलता क्या, पुरानी जुत्ती है, पुराना शरीर है। अब मुझे नए शरीर में जाना है तो सीधा यहां से बाबा के साथ परमधाम और वहां से फिर सतयुग में, जहां बच्चे भी क्या होंगे, योग से जन्म लेंगे, वहां कोई विकार होगा ही नहीं। तो मुझे अब किसी की भी जुत्ती को याद नहीं करना, ना अपनी को ना दूसरे को। क्या देखना है, जब भी देखूं मैं आत्मा चमक रही हूं और सामने भी आत्मा चमक रही है, चारों तरफ आत्माएं टिमटिमा रही हैं। कितना अच्छा सीन होता है। जोत से जोत जगती है, जब जब रात अंधेरे में कितनी जोत जलती है तो कितना प्यारा सीन होता है। तो ऐसे ही मुझे दिख रही हैं सारी आत्माएं चमक रही हैं, सब आत्माओं की चमक कितनी प्यारी है। बाबा तो सिर्फ एक ही लाइन में कह देते हैं कि यहां तो बाप कहते हैं देह सहित सबको भूलना है, यह भी तुम समझती हो कि बाप कौन है। अब बाबा ने तो बता दिया कि बच्चे देह सहित देह को भूल, मुझे एक बाप को याद करो। और बाबा कहते हैं कोई से पूछो ना आत्माओं के बाप को जानते हो, कहते हैं नहीं। तो सबको बताना है कि हम सब आत्माओं का पिता परमात्मा है। अब बस कोई भी विनाशी तमन्ना नहीं रखनी है, कोई भी, क्योंकि बाबा ने कहा तुम कौन हो, तुम हो shiv baba के परिवार। वाह मेरे बाबा, कितना नशा चढ़ा दिया। इस लाइन को भी अंडरलाइन कर लो कि हम हैं shiv baba के परिवार। बाबा ने अपने परिवार के लायक बना दिया मुझे, क्योंकि shiv baba के ऊपर तो कोई है ही नहीं, परम पिता परमात्मा shiv baba के ऊपर तो कोई नहीं है, और हम सबसे ऊपर वाले के साथ हम उस परिवार के हैं। बाबा ने कहा और सबके ऊपर तो कोई ना कोई निकलेगा, लेकिन हम कौन है, हम तो shiv baba के परिवार के हैं। तो कितना नशा रहना चाहिए कि मैं shiv baba के परिवार का हूं। सारा दिन इसी नशे में रहना चाहिए कि मैं shiv baba के परिवार का हूं, shiv baba मेरा पिता है, मेरा खानदान कौन सा है, भगवान के खानदान का हूं मैं। बाबा ने कहा चौरासी जन्म में दादा बाबा भी चौरासी मिलते हैं, जब दुनिया में चौरासी जन्म लेंगे तो चौरासी पिता भी होंगे। बाकी बाबा ने कहा शिव बाबा है रचता, अब नई रचना रच रहे हैं, अर्थात पुरानी को नया बनाते हैं। अब बाबा तो नया बनाने आए हैं। तो बस बाबा ने क्या कहा, बस इस अंतिम जन्म में सिर्फ बाबा के साथ पुरुषार्थ कर लो, क्योंकि पहले नंबर कौन, बाबा कहते हैं जो श्री कृष्ण पहला नंबर था ना, उनके ही अंतिम जन्म में प्रवेश कर फिर उनको श्री कृष्ण बना दो। श्री कृष्ण चौरासीवीं जन्म में ब्रह्मा, और ब्रह्मा को ही फिर श्री कृष्ण बनाने के लिए शिव बाबा आए। बस अब मुझे चेक क्या करना, बुद्धि कहीं पर अटकी हुई ना हो। अब मैं चेक करूं कि मेरी बुद्धि कहीं अटकी तो नहीं हुई है, कहीं मैं बुद्धि को ले जाऊं परमधाम और नीचे कोई खींच रहा हो, कहीं नहीं अटकी हुई हो, सब रस्सियां खोल के एकदम भाग जाऊं। फिर बाबा आज आपने जो वरदान में कहा स्मृति स्वरूप भव, नेचुरल अटेंशन को भी अपनी नेचर आदत बनाने वाले स्मृति स्वरूप। वैसे भी देखो ना, जब आदत जो हो जाती है ना, उसको करना नहीं पड़ता, उसको याद नहीं करना पड़ता, वो अपने आप वो आदत चलती रहती है। अब रूटीन बना हुआ है, सुबह उठना है, फ्रेश होना है, नहाना है, मुरली सुनने जाना है, योग करना है और अपना सैर करनी है, हैं, फिर नुमा शाम योग करना है, ये ऑटोमेटिक अंदर घड़ी चलती रहती है बुद्धि में और उसी समय वो काम होता है। और मान लो आदत है कुछ भी खाने की, पीने की, जो भी है, वो भी अंदर से अपने आप होता है कि मुझे चाय पीनी है, दिन में दो बार पीनी है तो पीनी पीनी है, उसी टाइम एकदम बुद्धि कहेगी कि चाय पीने का टाइम हो गया। तो आज बाबा ने यही कहा कि जैसे सेना में जो सैनिक होते हैं ना, वे कभी भी अलबेले नहीं रहते, सदा अटेंशन में अलर्ट रहते हैं। तो बाबा ने कहा आप भी ना कौन हो, पांडव सेना हो। तो हमें बाबा कहता है ना आप पांडव सेना हो, इसमें जरा भी अलबेलापन ना हो, मतलब टेंशन नहीं रखनी है, अटेंशन बन जाए, हर कार्य के लिए अटेंशन बन जाए, कि अटेंशन एक नेचुरल विधि बन जाए। बाबा ने कहा कहीं ना अटेंशन का भी टेंशन रखते हैं, अरे ये तो याद है कि मुझे जाना है, वहाँ जाना है, जाना जाना, पर वो अटेंशन के बजाय उसके लिए भी टेंशन हो जाती है उनको कि वहाँ जाना, वहाँ जाना, बस। बाबा ने कहा लेकिन टेंशन की लाइफ सदा नहीं चल सकती, अगर टेंशन में रहोगे ना तो वो ज़िंदगी सदा नहीं चलेगी, फिर तो जल्दी बीमार हो जाओगे, जल्दी गड़बड़ हो जाएगी सारी। तो बाबा ने क्या किया, इसलिए नेचुरल अटेंशन अपनी नेचर बना लो।
संस्कार ऐसा बन जाए कि नेचुरल अपने आप वो घड़ी चलती रहे। बाबा ने कहा अटेंशन रखते रखने से ना स्वतः ही क्या होगा, स्मृति स्वरूप बन जाएंगे, विस्मृति की आदत छूट जाएगी। तो बस आज सारा दिन मुझे क्या करना है, मेरी जो अटेंशन कहाँ रहे कि बस बाबा की याद में नेचुरल हो जाए। ये नहीं कि बाबा योग नहीं लगता, बाबा याद नहीं रहती, नहीं। जब कोई गाड़ी नहीं चला सकता ना तो वो कहता है गाड़ी कैसे चलाऊंगा मैं, ब्रेक देखूं, क्लच देखूं, रेस देखूं, गियर देखूं, एक्सीलेटर देखूं, क्या क्या देखूं। और जब सीख जाता है ना उसके बाद तो मोबाइल पे भी बात हो रही है, गीत भी सुन रहा है, बुद्धि भी कहीं हो रहा है और गाड़ी चला रहा है, नेचुरल हो गया ना। तो ऐसे ही मैं बाबा की याद को नेचुरल बना लूं। फिर बाबा आज आपने स्लोगन में भी यही कहा कि स्वयं के स्वयं टीचर बनो तो सर्व कमजोरियां स्वतः समाप्त हो जाएंगी। अब स्वयं का स्वयं टीचर, पता है हर आत्मा को पता है मेरे अंदर क्या क्या कमजोरियां हैं, बस उस कमजोरियों को हटाना दृढ़ता से। और वो कब होंगे, जब हमारी क्या हो जाएगी, नेचुरल क्या हो जाएगी, अटेंशन हो जाएगी कि बस मुझे अब बाबा की याद में रहना है, कोई कमजोरी मेरे अंदर हो ही ना। फिर आज मम्मा के महावाक्य चले। मम्मा ने आज दो चीज़ें बताई, एक ओम का अर्थ बताया कि मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ। ओम ओम नहीं करना, बस उसमें टिकना है कि मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ। तो मैं कितनी देर टिकती हूँ। बाबा ने दूसरी मम्मा ने कहा कि जो जो याद का ताल्लुक है ना, संबंध है और ज्ञान से, ज्ञान के बिना बाबा मम्मा ने कहा कि याद यथार्थ नहीं रह सकती। ज्ञान और योग ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जब बाबा का ज्ञान मिलता है, बाबा से प्यार बढ़ता है तो योग लगता है। जब योग जितना हम करते हैं तो उतना हमारी बुद्धि साफ होती है और अच्छी अच्छी पॉइंट्स बुद्धि में आती हैं। तो मम्मा की मुरली तो सारी पढ़नी है, एक एक पॉइंट मम्मा की मुरली का तो एक एक पॉइंट बुद्धि में ऐसे छप जाता है, बिल्कुल सिंपल और बहुत अच्छे से। क्योंकि जो मम्मा की मुरली भी वो भी तो बाबा ने ही कही है, बाबा ने कही, मम्मा ने उसको अंदर धारण किया, मनन किया और उसको फिर निखार के दे। omshanti मीठे बाबा।
कितने प्यारे हो बाबा। आओ बाबा, मिलके एक बार कस के प्यार करो बच्चे को। बाबा मुझे दृष्टि दे रहे हैं और आंखों ही आंखों में मुझे भरपूर कर रहे हैं। मैं बाबा की गोद में, बाबा की छत्र छाया में हूँ। बाबा मुझे प्यार भरी दृष्टि दे रहे हैं और मैं उस दृष्टि में खो गया हूँ। बाबा के नैनों में, बाबा की भ्रुकुटी में। शुक्रिया बाबा, सारा दिन बस ऐसे ही बाबा को अपने अंदर समाये हुए, बाबा की याद में हर कर्म करते हुए, हर आत्मा को शुभ भावना शुभकामना देते हुए सारा दिन बाबा की याद में रहकर बाबा का परिचय देते रहे। omshanti, omshanti, omshanti.